नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कल से होगी Pulse Polio टीकाकरण की शुरुआत। Bihar में शुरू हुई नौवीं की परीक्षा। Bihar के कई जिलों में अभी भी बारिश और ओले गिरने के आसार। अपने खर्चे पर अब Ukraine में फंसे बिहारियों को वापस लाएगी Bihar सरकार। रूस Ukraine लड़ाई से बढ़ी महंगाई। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। कल से होगी Pulse Polio टीकाकरण की शुरुआत। Bihar में स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से राज्य भर में राष्ट्रीय Pulse Polio टीकाकरण अभियान की शुरुआत होने वाली है, जो कि Bihar भर में 27 फरवरी से संचालित होगी। इसमें Corona प्रोटोकॉल का खास ध्यान रखा जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार ये अभियान पांच दिनों तक चलने वाला है। इस बीच 1 मार्च को महाशिवरात्रि के सार्वजनिक अवकाश को देखते हुए आवश्यकता अनुसार Pulse Polio अभियान को एक या दो दिन विस्तार दिया जा सकता है। हालांकि इस दौरान सभी दल कर्मियों के पास पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन की उपलब्धता जरूर होगी। मुख्य स्थलों को चिन्हित कर वहां पर लक्षित बच्चों पर विशेष ध्यान देते हुए पोलियो की खुराक पिलाने का काम भी होने वाला है। Bihar के डाकघरों में मिल रही है खास सुविधा। सरकार ने Bihar के डाक व्यवस्था में जान फूंकने के लिए ही इसे बैंकिंग सेवा से जोड़ने का ऐलान किया है, जिसका सबसे ज्यादा लाभ ग्रामीण क्षेत्रों को होने वाला है। जिसके बाद ही अब Bihar डाक परिमंडल में कोर बैंकिंग की सुविधा लागू हो जाने के बाद अब इसका नया रूप सामने आएगा। मुख्य बैंकिंग की सुविधा से वंचित गांव के लोगों को भी इसकी सेवा मिल सकेगी। इस खास सुविधा की शुरुआत ग्रामीण बैंकिंग क्षेत्र में क्रांति की तरह है। इसकी सेवाओं का लाभ लेने के बाद कोई भी इसकी प्रशंसा किए बिना नहीं रह सकता है। यानी कि जल्द ही अब Bihar के लोगों को सभी डाकघरों में सीबीएस यानी कि कोर बैंकिंग सोल्यूशन से लेन देन की सुविधा मिलने वाली है, जिससे आने वाले दिनों में लोगों को काफी आसानी होगी। Bihar में शुरू हुई नौवीं की परीक्षा। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के तत्वाधान में नौवीं की वार्षिक परीक्षा आज से शुरू हो गई है, जो कि Bihar बोर्ड की तरफ से दो पालियों में आयोजित करवाई जा रही है। शनिवार को पहली पाली में विज्ञान की परीक्षा आयोजित हुई तो दूसरी पाली में गणित की परीक्षा का आयोजन किया गया। वहीं नौवीं का रिजल्ट भी बोर्ड को भेजना है। 28 को पहली पाली में सामाजिक विज्ञान और दूसरी पाली में अंग्रेजी की परीक्षा का आयोजन होगा। 2 मार्च को पहली पाली में मातृभाषा और दूसरी पाली में द्वितीय भारतीय भाषा की परीक्षा का आयोजन होगा। वहीं 3 मार्च को ऐच्छिक विषयों की परीक्षा का आयोजन लिया किया जाएगा। Bihar के कई जिलों में अभी भी बारिश और ओले गिरने के आसार। Bihar भर में मौसम की अटखेलियां देखने को लगातार मिल रही है। आलम कुछ यूं है कि पटना सहित Bihar के कई हिस्सों में बारिश तो कई हिस्सों में ओला गिरने की संभावना अभी भी बनती दिखाई दे रही है। मौसम विभाग की तरफ से लगातार Bihar के अलग अलग जिलों में बारिश और ओलावृष्टि को लेकर अलर्ट भी जारी किया जा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार अगले चौबीस घंटे के दौरान उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य, दक्षिण मध्य भाग के पटना समेत प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर और दक्षिण पूर्व भाग के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर की बारिश का पूर्वानुमान है। वहीं प्रदेश के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य, दक्षिण मध्य भाग के कुछ स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ ओलावृष्टि हो सकती है। इसको देखते हुए मौसम विज्ञान केंद्र की तरफ से येलो अलर्ट भी जारी कर दिया गया है।
अपने खर्चे पर अब Ukraine में फंसे बिहारियों को वापस लाएगी Bihar सरकार। रूस और Ukraine के बीच शुरू हुआ विवाद अब खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। आलम कुछ यूं है कि लगातार रूस की तरफ से हमलों का सिलसिला भी जारी है। इसी बीच अब Ukraine में फंसे लोगों को बाहर निकालना बड़ी चुनौती बन गई है, जिसमें Bihar के भी कई छात्र वहां पर फंसे हुए हैं, जो कि लगातार सरकार से वतन वापसी की गुहार भी लगा रहे हैं। जिसके बाद ही अब Bihar सरकार ने Ukraine में फंसे बिहारियों को बाहर निकालने का विकल्प निकाला है, जिसके तहत ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Ukraine से दिल्ली मुंबई आने वाले Bihar के लोगों को राज्य सरकार के खर्चे पर लाने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार हर एक बिहारवासी के लिए प्रतिबद्ध है। Bihar में हटाए जाने के बाद दोबारा चुनाव नहीं लड़ सकेंगे Mayor Deputy Mayor. जनता के वोट से Mayor Deputy Mayor को चुने जाने वाले Bihar नगरपालिका संशोधन अध्यादेश 2022 को बीते दिन ही Bihar विधानसभा के पटल पर रखा गया। इसमें संशोधन के बाद शहरी निकायों में Mayor Deputy Mayor या मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद के निर्वाचन में आने वाले बदलाव की विस्तृत जानकारी दी गई है। जारी किए गए नए नियम के अनुसार सरकार भ्रष्टाचार में संलिप्त पाए जाने वाले, साथ ही शारीरिक और मानसिक तौर पर असक्षम होने वाले या छह महीने से अधिक समय से गायब होने वाली स्थिति में Mayor या Deputy Mayor को हटा सकती है। इसके साथ ही काम से इनकार करने पर भी सरकार ये कदम उठा सकती है। jee advance में सफल स्टूडेंट्स को मिली बड़ी राहत। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की तरफ से बीते दिन शैक्षणिक वर्ष 2022-23 के लिए jee advance में बैठने वाले छात्रों को बड़ी राहत दी गई है, जिसके तहत ही अब इस सत्र में एडवांस्ड में सफल स्टूडेंट्स अगर बोर्ड में 75% मार्क्स या टॉप 20 परसेंटाइल में शामिल नहीं भी है तो भी उनका एडमिशन इस बार 2022-23 सत्र में आईआईटी में हो जाएगा, जिसके बाद ही अब jee advance 3 जुलाई को आयोजित होगी। गौरतलब है कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री के आदेश के बाद jee advance की तारीख की घोषणा के वक्त ये छूट देने का ऐलान किया गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि jee mains 2022 का आयोजन दो चरणों में होने वाला है। मुख्यमंत्री के सिर पर शराबबंदी का फितूर सवार। Bihar के मुखिया नीतीश कुमार बार बार स्पष्ट कर चुके हैं कि शराबबंदी के मुद्दे पर वो किसी भी हाल में कोई भी समझौता नहीं करने वाले हैं। दूसरी तरफ विपक्ष भी इस मुद्दे पर लगातार मुख्यमंत्री को ही निशाना बनाती रही है। इसी कड़ी में अब इस मुद्दे को लेकर चिराग पासवान ने बड़ा हमला बोला है। हाजीपुर में कई निजी कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे चिराग पासवान ने कहा कि कभी शिक्षक शराब पकड़ेंगे तो कभी हेलीकॉप्टर से शराब पकड़ा जाएगा। सीएम को छोड़कर बाकी सब लोग शराब पकड़ने में लगे हुए हैं। Bihar में अपराध बढ़ रहा है, दुष्कर्म की घटनाएं हो रही हैं, बालिका गृह कांड हो रहा है, लेकिन इसकी परवाह उन्हें नहीं है। उन पर बस शराबबंदी का हवा सवार है। Lalan singh अब मुंगेर वासियों को देंगे कई सौगात। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan singh जल्द ही मुंगेर वासियों को कई सौगात सौंपने वाले हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बरियारपुर प्रखंड क्षेत्र के किसानों के दिन अब जल्द ही संवरने वाले हैं। करहरिया पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिण पंचायत के किसान, जिसके बाद ही अब और ज्यादा समृद्ध होने वाला है। किसानों की बड़ी आबादी की सिंचाई में सहूलियत की अब उम्मीद भी बढ़ने लगी है। खबरों के अनुसार 5 मार्च को बरियारपुर प्रखंड के करहरिया दक्षिणी पंचायत स्थित गौरा गांव में मणि नदी पर चेक डैम और पइन का शिलान्यास होने वाला है। खबरों की माने तो इस पर इस पर कुल मिलाकर इक्कीस करोड़ नवासी लाख संतावन हजार रुपए खर्च होंगे। Bihar में कांग्रेस ने किया अपना डिजिटल सदस्यता अभियान तेज। हाशिए पर जा रही कांग्रेस अब एक बार फिर से अपनी पुरानी छवि को वापस लाने में जुट गई है। यही कारण है कि Bihar में भी कांग्रेस अब पार्टी के विस्तार में लगी हुई है। इसको लेकर ही Bihar में कांग्रेस ने डिजिटल सदस्यता अभियान को तेज कर दिया है, जिसके माध्यम से ही पार्टी ने बत्तीस लाख लोगों को इकतीस मार्च तक कांग्रेस से जोड़ने का लक्ष्य रखा है। Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सहायक निर्वाचन पदाधिकारी डॉक्टर नरेश कुमार अब इस अभियान के सिलसिले में पांच दिवसीय Bihar दौरे पर हैं, जहां वो Bihar में ही कैंप करने वाले हैं। पटना दौरे के दौरान डॉक्टर नरेश कुमार ने कार्यकर्ताओं से अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की अपील की। नीतीश सरकार को गिराने के लिए सहनी पूरी तरह से है तैयार। उत्तर प्रदेश चुनाव प्रचार से Bihar बजट सत्र के लिए पटना लौटे वीआईपी प्रमुख और प्रदेश के पशुपालन मंत्री मुकेश सहनी अब अपने तेवर में नजर आने लगे हैं। उत्तर प्रदेश में पहले भाजपा को सत्ता से गिराने के ऐलान के बाद अब उन्होंने सीएम नीतीश को भी धमकी दे दी है, जिसके तहत उन्होंने साफ किया है कि अगर उनकी पार्टी की शर्तों को नहीं माना गया तो वो मंत्री पद से इस्तीफा ही देंगे। इतना ही नहीं, Bihar के पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री ने इस दौरान ये भी स्पष्ट कर दिया है कि मैं मंत्री बनने के लिए सत्ता में नहीं आया हूं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि मुकेश सहनी ने उक्त बातें विधानमंडल सत्र को लेकर बुलाए गए एनडीए विधायक दल की बैठक में कही है। रूस Ukraine लड़ाई से बढ़ी महंगाई। रूस Ukraine के बीच शुरू हुए तनाव का असर अब देश भर की महंगाई पर देखने को मिल रहा है। खासकर बीते तीन चार दिनों के अंदर रिफाइंड तेल के दाम में काफी इजाफा देखने को मिला है। इसके साथ ही खाने के शौकीनों को भी करारा झटका लगा है। इतना ही नहीं, अब तो मसाले के दाम भी पिछले दस दिनों में काफी तेजी से बढ़े हैं। सबसे अधिक रिफाइंड तेलों के दाम में पंद्रह रुपए लीटर की वृद्धि हुई है। वहीं सरसों तेल का भाव स्थिर है, जो अभी एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी रुपए किलो बिक रहा है। मिली जानकारी के अनुसार पाम ऑयल के दाम में बीस रुपए की तेजी आई है। ये एक सौ बीस रुपए लीटर था, जो बढ़कर अब एक सौ चालीस रुपए लीटर हो गया है। वहीं रिफाइंड तेल के दाम में दस से पंद्रह रुपए की तेजी आई है। भारत बनाम श्रीलंका के Day Night Test में दर्शकों को मिलेगा स्टेडियम में एंट्री। भारत बनाम श्रीलंका के बीच बेंगलुरु में दूसरा टेस्ट मैच खेला जाना है। हालांकि Corona के कारण अब तक कई मैच में स्टेडियम में लोगों के आने की अनुमति तो नहीं थी, लेकिन अब मामलों में जैसा कि आप देख सकते हैं कि कमी आ रही है। ऐसे में अब भारत बनाम श्रीलंका के बीच होने वाले दूसरे टेस्ट मुकाबले में दर्शकों को स्टेडियम में एंट्री करने की अनुमति मिल गई है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में होने वाले इस दिन मैच में 50 प्रतिशत दर्शकों को स्टेडियम आने की अनुमति होगी। इसके लिए टिकटों की कीमत भी तय कर दी गई है। टिकट बिक्री एक मार्च से शुरू होगी। Corona के मामलों में जारी है गिरावट। देश भर में Corona की तीसरी लहर अब थमती हुई नजर आ रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार देश में बीते दिन Corona के ग्यारह हजार चार सौ निन्यानवे नए केस आए और दो सौ पचपन मरीजों की जान गई है। वहीं इस दौरान तेईस हजार पांच सौ।
लोग रिकवर हुए, जिससे अब तक ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर चार करोड़ बाईस लाख सत्तर हजार चार सौ बयासी है। रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव पांच दो प्रतिशत है। फिलहाल एक लाख इक्कीस हजार आठ सौ इक्यासी एक्टिव केस है, जिसकी दर शून्य दशमलव दो आठ प्रतिशत है। आपको बता दें, ये आंकड़े देश भर में हुए ग्यारह लाख छत्तीस हजार एक सौ तैंतीस कोरोना टेस्ट के बाद आए हैं। अब तक छिहत्तर दशमलव पांच सात करोड़ टेस्ट हो चुके हैं। मालूम हो कि कोविड नाइन्टीन के खिलाफ वैक्सीनेशन कैंपेन जारी है। देश भर में अब तक एक सौ सतहत्तर दशमलव एक तीन करोड़ वैक्सीन डोज लग चुकी है। अर्थव्यवस्था की जीविका बनी दीदियां। Bihar के गांव की आर्थिक वृद्धि में जीविका दीदियों की भूमिका बेहद ही अहम बताई जा रही है, क्योंकि जो आंकड़े आए हैं उसके अनुसार अपने कारोबार के लिए अभी तक राज्य में बारह लाख बहत्तर हजार जीविका समूह की तरफ से बैंकों से सोलह हजार पांच सौ सैंतीस हजार करोड़ का लोन भी लिया जा चुका है। सोलह हजार पांच सौ सैंतीस हजार करोड़ का लेन देन किया जा चुका है। इसकी जानकारी बीते दिन विधानमंडल में पेश किए गए आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में दी गई है। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट को देखें तो जीविका के अलावा मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण तथा ग्राम पंचायतों को भेजी जाने वाली राशि का गांव में आर्थिक गतिविधि बढ़ाने में बड़ा योगदान है। जीविका के माध्यम से ग्यारह लाख दीदियों को कम राशि की बीमा की सुविधा भी दी जा रही है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नुन्नू कुमार, मिथुन कुमार पंडित, दिव्यांशु कुमारी, निकिता कुमारी, राजकुमार, सोनी कुमारी, अभय कुमार सिंह, मनीष कुमार, गजेंद्र सिंह, गोल्डन कुमार यादव, उमाशंकर गुप्ता। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन जिन भी यूजर का जवाब हमें अच्छा लगेगा उनका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। हालांकि सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल GOVPVT को जरूर सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आपके अनुसार कोरोना की मार का असर सबसे ज्यादा किस क्षेत्र पर पड़ा है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।